ओम हनुमते नमः। नमस्कार मित्रों, मैं अविरल त्रिवेदी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नेति। मित्रों, जैसा कि आपको मालूम है कि आजकल एक विशेष श्रृंखला हम चला रहे हैं जो कि यक्षिणी साधना से संबंधित है। उसी श्रृंखला में आज बात करते हैं नटी यक्षिणी की साधना की। हिंदू शास्त्रों में 36 यक्षिणियों का जिक्र आता है, जिनमें से चार यक्षिणियों की साधना गुप्त है। इस तरह कुल 32 यक्षिणियों की साधना की जाती है। उसमें भी आठ यक्षिणियों की साधना अत्यंत प्रचलित है। यक्षिणी साधना का एक पक्ष यह भी है कि यक्षिणी को साधक को वर देना अनिवार्य होता है। यक्षिणी साधना कभी निष्फल नहीं जाती है। प्रस्तुत वीडियो में नटी यक्षिणी साधना की चर्चा की गई है। नटी यक्षिणी साधना का प्रारंभ भी पूर्णिमा से करना अच्छा माना जाता है। यह साधना तामसी प्रकार की साधना है। प्रारंभ में ऊं रुद्राय नमः स्वाहा मंत्र से 5000 बार जप किया जाता है। फिर ओम फट स्वाहा मंत्र से दिग्बंधन किया जाता है। यह साधना जंगली भूमि पर करना श्रेष्ठ होता है, जहां अशोक के वृक्ष हों। मूल रूप में यह साधना अशोक के वृक्ष के नीचे की जाती है। मिट्टी की मूर्ति या यक्षिणी यंत्र को स्थापित किया जाता है। फिर नटी यक्षिणी को माता, बहन, पुत्री या प्रेयसी रूप में मानकर प्रतिष्ठा की जाती है। ओम हीं आगच्छ आगच्छ नटी स्वाहा मंत्र से यक्षिणी के प्रसन्न होने तक मंत्र जाप किया जाता है। यह साधना मांस और मदिरा की बलि दिए बिना संपन्न नहीं होती। अखंड जप के बाद नटी यक्षिणी प्रकट होकर साधक की मनोकामना पूर्ति करती है। वह साधक के लिए संसार के सारे वैभव उपस्थित कर देती है। तामसी साधना होने के कारण इसमें साधक के अल्पाहारी या शाकाहारी होने की बाध्यता नहीं है। अन्य यक्षिणियों के मुकाबले में नटी यक्षिणी साधना जल्दी पूर्ण हो जाती है। प्रस्तुत वीडियो किसी भी साधक को यक्षिणी साधना के लिए प्रेरित नहीं करता है। बिना गुरु की देखरेख के की गई कोई भी साधना शारीरिक और मानसिक क्षति पहुंचा सकती है। मित्रों, हमारे वीडियोज आपको कैसे लग रहे हैं? अगर अच्छे लग रहे हैं तो कृपया लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। नमस्कार।